नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए स्टार्ट करते हैं जो हमारा IBPS MCQ test series चल रहा है, आज उसका पार्ट नंबर 20। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो MCQ series है दोस्तों सभी एग्रीकल्चर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आप IBPS exam के लिए जो इंपॉर्टेंट वीडियोज हैं, करंट अफेयर्स है, नाबार्ड नॉर्म्स है, टेस्ट सीरीज है, सब कुछ लेना चाहते हैं, इसकी 3 मंथ वैलिडिटी है, ओनली आपको 750 के अंदर मिल जाएगा। या ओनली आप मॉक टेस्ट चाहते हैं, ठीक है, IBPS का मॉक टेस्ट स्पेशल, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा बैंक ऑफ महाराष्ट्र की जो टेस्ट सीरीज थी हमने वहां पर पढ़ाया था, बहुत सारे एग्जाम एग्जाम के अंदर डायरेक्ट आए हुए थे, ऐसे ही यहाँ पर बनाई गई है IBPS-AFO के ध्यान में रखती हो, है ना। आपको टोटल नंबर ऑफ टेस्ट मिलेंगे यहाँ पर 75, जिसमें आपको 350 की है, और आप अगर अभी लेते हैं तो 25% आपको यहाँ पर डिस्काउंट अवेलेबल है। तो आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं, करंट अफेयर्स दोनों सारी चीज़ आपको अवेलेबल है। जो स्टूडेंट मध्य प्रदेश के हैं या फिर छत्तीसगढ़ के हैं उनके लिए RHEO, REO, quality control की बैच स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। जो डेली लाइव 3.5 घंटे क्लासेस चलती हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इंक्वायरी कर सकते हैं। आपको कुछ भी डाउट है आप हमारे टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम से बिल्कुल जुड़ें, क्योंकि यहाँ पर MCQ प्रैक्टिसेस कराई जाती है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या है, चलिए, nutrient absorbed as both anion and cation. कौन सा न्यूट्रिएंट जो है एनायन और कैटायन दोनों के रूप में क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है। ठीक है, देखो क्या पूछे, एनायन और कैटायन। एनायन का मतलब होता है कि भाई है ना नेगेटिव फॉर्म में कौन सा एब्जॉर्ब होता है, नेगेटिव फॉर्म के अंदर, और कैटायन का मतलब भाई पॉजिटिव फॉर्म के अंदर। तो अपन चेक कर लेते हैं। ठीक है, देखो फॉस्फोरस, ठीक है, फॉस्फोरस किस प्लांट जो है फॉस्फोरस को किस रूप में ग्रहण करते हैं, तो प्लांट फॉस्फोरस को H two P O four minus, अधिकतर प्लांट तो भाई इसी फॉर्म में लेते हैं, ठीक है, या फिर H P O four minus two, या फिर पी ओ फोर माइनस, ठीक है, या फिर P O four minus three, ठीक है, फॉस्फोरस तो इसी फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। ठीक है, कैल्शियम को चेक करते हैं, तो ये तो सारे नेगेटिव फॉर्म है, तो ये आंसर हो ही नहीं सकता। कैल्शियम, कैल्शियम तो कैल्शियम प्लस टू के फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। पोटेशियम, पोटेशियम प्लस फॉर्म में होता है। नाइट्रोजन एक ऐसा एलिमेंट है जो दोनों फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है, मीन्स प्लस माइनस, है ना। कैटायन, इसका करेक्ट आंसर फिर क्या है, नाइट्रोजन, है ना, इसका करेक्ट आंसर क्या है, नाइट्रोजन। देखो नाइट्रोजन जो है एन ओ थ्री माइनस या फिर N H four plus, N O three minus का मतलब क्या होता है भाई, नाइट्रेट, आया ना, क्या होता है नाइट्रेट, ठीक है, ये अमोनियम। तो भाई दोनों फॉर्म के अंदर क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है। जो मैक्सिमम प्लांट होते हैं, मैक्सिमम प्लांट जो है नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं, ठीक है, मोस्ट ऑफ द प्लांट जो है, मोस्ट ऑफ द प्लांट, अधिकतर प्लांट जो होते हैं नाइट्रोजन को किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, एन ओ थ्री माइनस। राइस जो होता है वो किस रूप में लेता है, तो आंसर है अमोनियम में। चलिए सल्फर, सल्फर आपको पता है भाई नेगेटिव फॉर्म में है ना, एनायन फॉर्म में, सल्फेट के आयन के रूप में होता है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, नाइट्रोजन। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, the nutrient and essential for the energy transformation. ठीक है भाई, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, ऊर्जा ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है? तो यहाँ पर देखो आंसर है फास्फोरस। देखो फास्फोरस क्या होता है, एडीपी प्लस आईपी। ठीक है, एटीपी जो है एनर्जी कंपाउंड कौन सा होता है, एटीपी। तो एटीपी बनाने में कौन सा काम आता है, तो एटीपी बनाने में फास्फोरस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, फास्फोरस है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड है टोटल वीड किलर किसे है ना, किसे कहते हैं? तो टोटल वीड किलर जो होता है वो ग्लाइफोसेट होता है। कौन सा, ग्लाइफोसेट, क्योंकि ये नॉन सेलेक्टिव होता है ना। कैसा भाई, नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड होता है। कैसा होता है, नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड होता है, प्लस साथ साथ में सिस्टमिक है ना, क्या होता है, सिस्टमिक एंड नॉन सेलेक्टिव होता है। ये सबको मार सकता है, चाहे कोई भी है ना प्लांट हो, चाहे वीड हो, चाहे क्रॉप हो, डाइकोट हो, मोनोकोट, ये सबको किल कर सकता है। इसलिए इसको क्या कहते हैं, टोटल वीड किलर कहते हैं। इसका हम यूज करते हैं जीरो टिलेज के अंदर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फोर है, most serious form of soil erosion in the country. तो इसका करेक्ट आंसर है भाई गली इरोजन, सीरियस फॉर्म। क्यों इंपॉर्टेंट है, देखो हम पहले बात करते हैं सॉइल इरोजन की, है ना, कि सॉइल इरोजन क्या होता है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि सॉइल इरोजन क्या है, तो सॉइल इरोजन देखो क्या होता है कि जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं, क्या होते हैं, सॉइल पार्टिकल्स जो होते हैं, ठीक है, उनका डिटैचमेंट होना, अपने ओरिजिन प्लेस से क्या होते हैं, डिटैचमेंट होते हैं, हाँ या ना। फिर ट्रांसपोर्टेशन होना, क्या होना, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन होना। तो सॉइल पार्टिकल का डिटैचमेंट होना, ट्रांसपोर्टेशन होना एंड डिपोजिशन होना, किसी नई जगह पर जाकर भाई डिपोजिशन, या सुनो यहाँ से जाएँगे यहाँ इकट्ठे हो जाएँगे, तो डिटैचमेंट ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, detachment, transportation and deposition of the soil particle from one place to another place, एक जगह से दूसरी जगह पर मृदा कणों का जाना, ठीक है, डिटैच होना, अलग होना, ट्रांसपोर्टेशन होना और इकट्ठा होना, इसे कहते हैं हम सॉइल इरोजन। ठीक है, ये तो हो गया इरोजन। अब सॉइल इरोजन क्या होता है, एक होता है वाटर इरोजन, वाटर के द्वारा, और एक सॉइल के द्वारा। ठीक है, जो वाटर इरोजन होता है, जो कि किससे होता है भाई, पानी से, है ना। वाटर जो इरोजन होता है, तो आप देखोगे वाटर इरोजन की अलग-अलग स्टेजेस होती है ना। सबसे पहले कौन सा होता है, स्प्लैश इरोजन होता है। कौन सा होता है, स्प्लैश इरोजन, ठीक है, जिसको हम रेन ड्रॉप भी कहते हैं। क्या कहते हैं, रेन ड्रॉप भी कहते हैं। ठीक है, इसके बाद कौन सा होता है, इसके बाद हम पढ़ते हैं भाई रेल इरोजन होता है ना। क्या होता है, सॉरी, रेल के बाद पहले सीड इरोजन, क्या होता है, सीड इरोजन, सीड इरोजन होता है। देन इसके बाद रेल इरोजन होता है। इसके बाद क्या होता है, गली, इसके बाद कौन सा, गली, और यहाँ पर होता है स्ट्रीम बैंक। कौन सा होता है, स्ट्रीम बैंक। तो देखो दोस्तों, सबसे ज्यादा नुकसान जो करता है गली इरोजन, बहुत खतरनाक है, इसमें बड़ी-बड़ी नालियां बन जाती है ना। आप देखो इसके अंदर बड़ी-बड़ी गलीज का फॉर्मेशन हो जाता है, तो बहुत ही खतरनाक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर है fifth, the term functional nutrient was proposed by, तो निकोलस भाई, निकोलस ने है ना 1961 के अंदर किस किस को बोला। फंक्शनल न्यूट्रिएंट मतलब होता है फंक्शनल न्यूट्रिएंट, है ना, फंक्शनल क्रियात्मक जो होते हैं, फंक्शनल न्यूट्रिएंट कौन से होते हैं, तो फंक्शनल न्यूट्रिएंट बराबर होते हैं, जिसका आंसर है, ठीक है, कौन कौन से होते हैं भाई फंक्शनल, तो एक होता है हमारा एसेंशियल, है ना, एसेंशियल न्यूट्रिएंट प्लस बेनिफिशियल, है ना, एसेंशियल प्लस बेनिफिशियल, ये सत्रह प्लस चार बराबर इक्कीस है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, होलो हर्ट इन ग्राउंड नट। आपसे पूछा ना कि ग्राउंड नट के अंदर होलो हर्ट बीमारी किससे होती है, तो ग्राउंड नट के अंदर होलो हर्ट बीमारी जो होती है बोरोन की कमी से होती है, याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है, बोरोन की कमी से होती है। चलिए question number seven, the fruit of which oil seed crop is called the siliqua. किसके फल को है ना, किस फ्रूट क्रॉप को हम सिलिकुआ कहते हैं, जैसे हम रेपसीड एंड मस्टर्ड जो होता है ना भाई, रेपसीड एंड मस्टर्ड जो है इसके फ्रूट को क्या कहते हैं, सिलिकुआ कहते हैं, ठीक है। इधर देखो ये जो शीशम है इसके फ्रूट को क्या कहते हैं, कैप्सूल, याद रखना इसके फ्रूट को क्या कहते हैं, कैप्सूल कहते हैं। है ना, सेफ्लावर को एकीने, ठीक है, इसको हम सिलिकुआ कहते हैं, इसे क्या कहते हैं भाई, सिलिकुआ कहते हैं। सनफ्लावर जो होता है, सनफ्लावर को भी क्या कहते हैं, एकीने कहते हैं। और ग्राउंडनट जो है, ग्राउंडनट का फ्रूट टाइप होता है लोमेंटम, क्या याद होता रखना आप, लोमेंटम। ग्राउंडनट का फ्रूट टाइप क्या होता है भाई, लोमेंटम होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ, what mean by the crop logging, है ना। देखो क्रॉप लॉगिंग कंसेप्ट जो होता है शुगर केन के अंदर दिया था, किसमें, शुगर केन के अंदर, है ना, शुगर क्रॉप लॉगिंग कंसेप्ट जो है शुगर केन के अंदर, किसमें, इन शुगर केन, ठीक है, एच एफ क्लेमेंट के द्वारा, किसके द्वारा, एच एफ क्लेमेंट के द्वारा 1935 के अंदर हवाई द्वीप पर क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है graphic record of progress of crop containing series of chemical and physical measurement. यहाँ पर क्या होता है, शुगर केन के अंदर हमने मेजर किया था कि भाई न्यूट्रिएंट स्टेटस, लीफ के अंदर क्या न्यूट्रिएंट स्टेटस है, जिससे क्या फिजिकल केमिकल चेंजेस होते हैं, उसका ग्राफिकल रिकॉर्ड कैसे बनाया जाता है उनका, तो इस शब्द का मतलब होता है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, the priming and tobacco is refers, ठीक है, तंबाकू के अंदर प्राइमिंग का मतलब क्या होता है, तो प्राइमिंग का मतलब होता है रिमूवल ऑफ लीव्स, है ना भाई। हार्वेस्टिंग होती है ना टोबैको के अंदर, जो हार्वेस्टिंग प्रोसीजर है, ठीक है, हार्वेस्टिंग प्रोसीजर है उसको हम क्या कहते हैं, प्राइमिंग। तंबाकू के अंदर जो हार्वेस्टिंग प्रोसेस होती है उसे हम क्या कहते हैं, प्राइमिंग कहते हैं, याद रखना है, ठीक है। देखो एक क्वेश्चन और आता है इंपॉर्टेंट, टोबैको के अंदर अलग-अलग ऑपरेशंस होते हैं ना, उनका जो सीक्वेंस पूछते हैं। सबसे पहले करते हैं हम टोबैको के अंदर टॉपिंग, सबसे पहले क्या होता है, टॉपिंग, टॉपिंग के बाद क्या होता है, डीसकरिंग, है ना, टॉपिंग के बाद क्या होता है, डीसकरिंग, और डीसकरिंग के बाद क्या होता है, प्राइमिंग, और प्राइमिंग के बाद क्या होता है भाई, इसके बाद होता है क्यूरिंग, लास्ट में, है ना, क्यूरिंग। ये तो चार इंपॉर्टेंट ऑपरेशन होता है, topping, desuckering, priming and curing, याद रखना आप।
Question number 10, question number breakdown of nitrates, breakdown of nitrates and nitrite by bacterial activity, ठीक है, नाइट्राइट्स एंड नाइट्रेट का ब्रेकडाउन होना, ठीक है, N O three minus N O two minus का ब्रेकडाउन होना, ठीक है, in the form of N two या एन टू ओ के रूप में बैक्टीरिया के द्वारा, इसे हम कहते हैं डीनाइट्रिफिकेशन। क्या कहते हैं इसे हम? डीनाइट्रिफिकेशन कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 है, an important phospholipid present in milk, egg yolk and all living cells. कौन सा इंपॉर्टेंट फॉस्फोलिपिड होता है? तो आंसर है लेसिथिन। कौन सा होता है भाई? लेसिथिन इसके अंदर होता है। क्वेश्चन नंबर है milk production enhancing programme in India is known as the, तो भाई ऑपरेशन फ्लड, मिल्क जो उत्पादन है, है ना, मिल्क का उत्पादन, इसके लिए क्या चालू किया था? ऑपरेशन फ्लड। तो एग्जाम में पूछा जाता है ऑपरेशन फ्लड है। Question number 13, let down of milk, है ना, let down of milk in cow due to, गाँव के ना, गाय के अंदर, काउ के अंदर जो भाई मिल्क, मिल्क का लेट डाउन कराता है वो कौन सा हार्मोन है? ऑक्सीटोसिन हार्मोन। कौन सा होता है भाई? मिल्क का लेट डाउन कराने वाला हार्मोन कौन सा होता है? ऑक्सीटोसिन होता है। कौन सा? Oxytocin. Question number 14, for hay making, है ना, चारा जो होता है अपन हे वाली, हे फसलें जो होती है, फोडर शुड बी, अगर हमको चारा हे क्रॉपिंग के लिए जो हम फोडर सेलेक्ट करते हैं उसके पास क्या होना चाहिए, ठीक है, उसमें क्या रिच होना चाहिए? तो आंसर है प्रोटीन। क्या होना चाहिए उसके अंदर? प्रोटीन ज्यादा होना चाहिए, बिल्कुल। चलिए question number 15, to improve the Indian buffaloes the right policy of breeding is, तो आंसर है भाई क्रॉस ब्रीडिंग, है ना, हमको क्या कराना चाहिए? क्रॉस ब्रीडिंग कराना चाहिए। चलिए question number 16, sugar in milk, ठीक है, मिल्क के अंदर शुगर जो होती है उसे कौन सी होती है? तो आंसर मिल्क शुगर कौन सी होती है? लैक्टोज होती है, जो कि ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज है ना, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज जो है दोनों से मिलकर बनती है ना, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज डाइसैकेराइड है, तो मिल्क के अंदर कौन सी होती है भाई? ये होती है। क्वेश्चन नंबर नेशनल, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड, ठीक है, एनएचबी, तो आंसर है 1984 के अंदर। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर, तो हेडक्वार्टर याद रखना गुरुग्राम के अंदर। कहाँ पर है? गुरुग्राम के अंदर हेडक्वार्टर है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है? Kisan credit card scheme was launch in 1998, ठीक है, उन्नीस सौ अंठानवे के अंदर, ठीक है। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम जो है, ठीक है, अभी पहले जो एग्रीकल्चर के लिए शॉर्ट टर्म लोन देते थे इसके अंदर सीड के लिए, है ना, तो अभी जो है ना फिशरीज और डेयरी फार्मर के लिए स्टार्ट कर दी गई है, ठीक है। यहाँ पर ये पूछते हैं इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम में कितने परसेंट जो है अगर फार्मर अप टू थ्री लाख, ठीक है, अगर तीन लाख का लोन लेता है, ठीक है, किसान जो है अगर तीन लाख का लोन लेता है और टाइमली रिपेमेंट करता है, ठीक है, टाइमली क्या करता है, रिपेमेंट होता है, तो पहले तो सात परसेंट इंटरेस्ट है, अगर वो टाइमली रिपेमेंट करता है तो तीन परसेंट उसको इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है ना, इस पर तीन परसेंट की उसको छूट मिलती है। तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट कितनी होती है, चार परसेंट, ये एग्जाम में पूछते हैं। तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट कितनी होती है, फोर परसेंट होती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, national mission on horticulture NHM started in which year, तो दो हज़ार पाँच छह के अंदर। Question number twenty, agriculture technology management agency ATMA, तो आंसर है दो हज़ार पाँच के अंदर स्टार्ट हुआ है। Question number twenty, national bamboo mission, तो दो हज़ार छह सात है ना, नेशनल बैम्बू मिशन दो हज़ार छह सात के अंदर स्टार्ट हुआ है। Question number twenty two, reconstructed national bamboo mission दोबारा से कब हुआ है ना, तो रिकंस्ट्रक्टेड दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंदर, कब है, अठारह उन्नीस के अंदर स्टार्ट हुआ है, याद रखना। तो ये एग्जाम में क्या इंपॉर्टेंट डेट्स पूछी जाती है, तो इसलिए मैं क्या लाइन टू लाइन क्वेश्चन बनाया कि भाई इंपॉर्टेंट जो डेट्स होती है। नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन दो हज़ार सात के अंदर है ना, दो हज़ार सात के अंदर स्टार्ट हुआ है। इसके बाद राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना, राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना ये कब स्टार्ट हुई है, कौन सी योजना है, राष्ट्रीय पशुधन योजना, तो दो हज़ार बारह के अंदर स्टार्ट हुई है। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस है ना, क्वेश्चन नंबर पच्चीस जो है याद रखेंगे कौन सा, पच्चीस। सिल्वो पोस्टल सिस्टम का मतलब क्या होता है ना, सिल्वो पोस्टल का मतलब होता है दोस्तों सिल्वीकल्चर, ठीक है, प्लस पास्चर मैनेजमेंट है ना। सिल्वो का मतलब सिल्वीकल्चर, पास्टल का मतलब सिल्वी पास्चर कल्चर है ना। ये तो एग्रीकल्चर प्लस फॉरेस्ट ये नहीं होगा, है ना, याद रखना एग्रीकल्चर फॉरेस्ट पास्चर ये नहीं होगा। अगर इसको अपन करेंगे भी तो क्या होगा, एग्री, ठीक है, प्लस सिल्वी अगर अपन करते हैं प्लस पास्चर, ऐसे लिखेंगे अपन इसको, है ना। ये एग्रीकल्चर प्लस फॉरेस्ट अगर इसको लिखना चाहें तो अपन क्या लिखेंगे, एग्री सिल्वी, ये लिखेंगे agri silvi. Agriculture plus horticulture, तो इसको तो सिंपल एग्री हॉर्टी, हाँ है ना, एग्री हॉर्टी लिखेंगे इसको। Forest crop plus silviculture, forest crop and silviculture, तो ठीक है, ये तो एक ही बात है ना, फॉरेस्ट सिल्वी तो एक ही बात है। चलिए, which one is the reflecting type of anti transparent, है ना, क्या पूछा है कि कौन सा जो है रिफ्लेक्टिंग टाइप एंटी ट्रांसपेरेंट है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो हम ड्राई फार्मिंग पढ़ते हैं ना, क्या ड्राई फार्मिंग, तो वहां पर क्या होता है कि भाई वहां पर हमको मॉइस्चर कंजर्वेशन करना होता है, पानी की बचत करनी होती है, इसलिए वहां पर हम एंटी ट्रांसपेरेंट का यूज करते हैं। ऐसे केमिकल सबस्टेंस जो रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन को कम कर देते हैं, डिक्रीज कर देते हैं, रिड्यूस कर देते हैं, उन सबस्टेंस को क्या कहते हैं हम, एंटी ट्रांसपेरेंट कहते हैं, वो कि डिफरेंट टाइप के होते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप के जो एंटी ट्रांसपेरेंट होते हैं हम देखते हैं आइए कौन कौन से होते हैं। तो पहले इसका आंसर देख लेते हैं ना। रिफ्लेक्टिंग टाइप के एग्जांपल है क्योलिन, हाँ देखो डिफरेंट टाइप, चार टाइप के होते हैं जनरली, है ना। एंटी ट्रांसपेरेंट कितने टाइप के? फोर टाइप के। कौन कौन से? इधर देखो, पहला होता है स्टोमेटा क्लोजिंग टाइप, है ना, stomata closing type. Stomata closing type कौन सा होता है भाई? ऐसे ऐसे एंटी ट्रांसपेरेंट जो स्टोमेटा को बंद कर देते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? तो उन्हें हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं उनको? स्टोमेटा, जैसे CO2, ठीक है, एट्राजीन, एट्राजीन, एबीए, है ना, इसके बाद पीएमए, ठीक है, ये सब क्या होते हैं? ये सब के सब क्या होते हैं? स्टोमेटा को बंद करने वाले। दूसरा एक होता है हमारा रिफ्लेक्टिंग टाइप, है ना, रिफ्लेक्टिंग टाइप। रिफ्लेक्टिंग टाइप क्या होते हैं कि जो सूर्य से आने वाली रेज जो होती है, अगर इनका हम इस, इनको छिड़क देते हैं, इनको लगा देते हैं, तो जो सन से आने वाली रेजेज होती है इनको रिफ्लेक्ट कर देते हैं, लीफ का टेम्परेचर नहीं बढ़ता, ट्रांसपिरेशन कम हो जाता है। तो रिफ्लेक्टिंग टाइप जो होता है वो कौन कौन से होते हैं भाई? वो होते हैं हमारे एक तो क्योलिन और एक सेलाइट, याद रखना। एक क्या होता है फिल्म फॉर्मिंग टाइप, मतलब ऐसे केमिकल सबस्टेंस जो लीफ के ऊपर एक पतली फिल्म बना देते हैं, परत बना देते हैं, जैसे वैक्सेस है, ऑयल है, मोबीलीफ है, हेक्साकोडोनोल है ना। तो याद रखना तीसरा होता है film forming type, film forming type, ठीक है, फिल्म फॉर्मिंग टाइप जो होता है दोस्तों, ठीक है, वो है मोबीलीफ, ठीक है, ये मोबीलीफ है, ठीक है। इसका फोर्थ नंबर के होता है ग्रोथ रिटार्डेंट, ठीक है, ग्रोथ रिटार्डेंट जो कि सूट की ग्रोथ को कम कर देते हैं ना, ग्रोथ रिटार्डेंट, जिसका साइसोसिल, इसका एग्जांपल क्या है, साइसोसिल। ये तो आपको समझिए, नोट कर लेना, ये एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। Question number 27, agronomic measure adopted where the slope. जब हम सोइल कंजर्वेशन की बात करते हैं, सोइल कंजर्वेशन, तो सोइल कंजर्वेशन मैकेनिज्म जो होती है वहां पर क्या करते हैं हम सोइल को कंजर्व, तो एग्जाम में पूछते हैं कि एग्रोनॉमिक मेजर्स जो होते हैं, जैसे एग्रोनॉमिक मेजर्स का मतलब कौन कौन से, ठीक है, यहाँ पर अपने को कंटूर क्रॉपिंग, स्ट्रिप क्रॉपिंग जो अपने, ठीक है, कवर क्रॉप, ये सारी चीज है ना फॉलो करते हैं। तो एग्रोनॉमिक मेजर कब फॉलो करते हैं, जब स्लोप जो होता है लेस देन 2% होता है ना, जब स्लोप लेस देन 2% होता है तो कौन सा मेथड, तो आंसर है एग्रोनॉमिक, ठीक है। जब स्लोप मोर देन 2% होता है तो मैकेनिकल मेथड, कौन सा, मैकेनिकल मेथड, ठीक है। ये जो बेंच, आपने क्या बोलते हैं, बेंच टेरेसिंग होती है, आपको पता है कितना होती है, ठीक है, बेंच टेरेसिंग जो है, बेंच टेरेसिंग, सोलार से जिंक टेरेसिंग, ठीक है, जिंक टेरेसिंग जो होती है, ये सब मैकेनिकल मेथड के एग्जाम्पल होते हैं ना ये, तो ये सभी के सभी सोइल कंजर्वेशन के लिए फॉलो किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है stem nodulating nitrogen fixation crop, ठीक है। तो भाई स्टेम के अंदर क्या पूछा है, देखो जनरली जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाली जो क्रॉप होती है उनके अंदर तो क्या होता है, उनकी तो रूट में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए नोड्यूल्स होते हैं। जनरली कहाँ होते हैं, भाई राइजोबियम बैक्टीरिया कहाँ होता है? नोड्यूल्स के अंदर, हाँ या ना? राइजोबियम बैक्टीरिया कहाँ होता है? तो यहाँ होता है, यस और नो। भाई नोड्यूल्स कहाँ होते हैं? लेकिन एक, भाई राइजोबियम किसी किसी प्लांट में आपको स्टेम के अंदर मिलेंगे ना, किसी किसी प्लांट के अंदर आपको जो नोड्यूल्स मिलेंगे ये कहाँ मिलेंगे? तो आंसर ये आपको मिलेंगे कहाँ पर? यहाँ पर, ठीक है, स्टेम। तो इसके स्टेम और ये है ना सेसबानिया, यहाँ पर आंसर आएगा सेसबानिया रोस्टाटा। क्या आएगा? सेसबानिया, याद रखना ना, सेसबानिया रोस्टाटा जो होता है, सेसबानिया रोस्टाटा एक स्टेम नोडुलेटिंग क्रॉप है, ठीक है। सेसबानिया एकुलेटा तो ये तो ढैंचा है, ठीक है, क्या है? ढैंचा, ठीक है, ये तो हमारी ये होती है नॉर्मल। अब देखो ये जो ग्रीन ग्राम है, रेड ग्राम है, ब्लैक ग्राम, ये तो सब पल्सेस क्रॉप है, ये वाली है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है Sesbania rostrata. Question number 29, ठीक है, what is the docking? Docking का मतलब होता है सीप के अंदर जो है पूंछ को रिमूव करना, टेल को, है ना, removal of tail in sheep it is called the docking. क्या कहते हैं उसे हम? डोपिंग कहते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 30, Toggenburg is a native of, भाई टोगनबर्ग कहाँ की है? स्विट्जरलैंड की है ना। टोगनबर्ग क्या है? गोट है भाई, बकरी है, कहाँ की? एक्सोटिक है ना, एक्सोटिक क्या है? एक्सोटिक गोट है टोगनबर्ग स्विट्जरलैंड की। Question number 31, first stable product of C three cycle. C three cycle का फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या होता है? पीजी होता है। क्या होता है? पीजीए। ये किसका होता है? सी फोर का, ठीक है। सी फोर प्लांट जो होते हैं उनका स्टेबल प्रोडक्ट क्या होता है? ओ ए। आर यू बी पी क्या होता है? First C O two acceptor in C three plant, first C O two acceptor in C three plant. जो सी थ्री प्लांट होते हैं उनके अंदर फर्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर होता है कौन? आर यू बी पी, ठीक है। मैलिक एसिड, ये तो एक ही बात है ना, ओ ए ए या फिर मैलिक एसिड तो एक ही बात होती है, ठीक है। सी फोर प्लांट और कैम प्लांट है ना, दोनों का फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है। Question number 32, direct ATP gain in glycolysis है ना, कितना होता है? दो एटीपी डायरेक्ट कितना होता है भाई? दो एटीपी का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। Question number 33, seed dormancy breaking by the low temperature है ना, तो लो टेम्परेचर के द्वारा सीड डोरमेंसी को ब्रेक करना, तो आंसर है स्ट्रेटिफिकेशन है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपको बैंक ऑफ महाराष्ट्र के समय भी पढ़ाया था, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है स्ट्रेटिफिकेशन। अगर आपसे पूछता ना लो टेम्परेचर से फ्लावर इंड्यूस करना, ठीक है, लो टेम्परेचर से, ठीक है, लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट से फ्लावर को इंड्यूस करना, ठीक है, तो फ्लावर इंड्यूस करना क्या कहते हैं भाई? लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट से फ्लावर को इंड्यूस करना, इट इज कॉल्ड बर्नलाइजेशन। क्या कहते हैं इसे हम? बर्नलाइजेशन कहते हैं। स्केरिफिकेशन का मतलब क्या होता है? स्केरिफिकेशन का मतलब होता है मैकेनिकल मेथड से सीड डोरमेंसी को ब्रेक करना, हार्ड सीड कोट को ब्रेक करना, ठीक है, जो हार्ड कोट्स, ठीक है ना, भाई हार्ड सीड कोट जो होता है, ठीक है, हार्ड सीड कोट जो होता है उसको मैकेनिकल मेथड से ब्रेक करना है, it is called scarification. Photoperiodism क्या होता है? फोटोपीरियोडिज्म का मतलब होता है कि the effect of relative effect of day and light, ठीक है, day and night on the flowering, plant की फ्लावरिंग पर डे और नाइट का जो इफेक्ट पड़ता है उसको हम फोटोपीरियोडिज्म कहते हैं, ठीक है। चलिए question number 34, non ionizing physical mutagen कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है, अल्ट्रावायलेट है, याद रखना अल्ट्रावायलेट रेड जो होती है नॉन आयोनाइजिंग फिजिकल रेडिएशन होती है, फिजिकल म्यूटाजन। ये जो चारों जो होती है याद रखना आयोनाइजिंग होती है ना, ये जो चारों हैं आयोनाइजिंग होती हैं। अल्ट्रावायलेट है ना, ये सारे के सारे फिजिकल होते हैं, ठीक है, ये सारे के सारे फिजिकल म्यूटाजन है, ठीक है, रेज जो रेडिएशंस होती हैं जिसके अंदर अल्ट्रावायलेट क्या होता है, नॉन आयोनाइजिंग होता है। Question number 35, loose smut of wheat, loose smut of wheat is control by, है ना, तो आंसर है वीटावैक्स। किसके द्वारा? वीटावैक्स के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। Question number 36, dark ulcer like lesions, ठीक है, dark ulcer like lesions on stem and pod symptoms characteristic which disease, ये इंपॉर्टेंट है ना कि भाई किसी बीमारी के सिम्टम्स डार्क अल्सर लाइक होते हैं, तो आंसर एंथ्रेक्नोज, याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है। आजकल आईबीपीएस एग्जाम के सिम्टम्स एग्जाम में दिए जाते हैं, तो आपको सभी डिजीज के सिम्टम्स याद रखना है। चलिए question number 37, which is the eri silk worm, है ना, इरी सिल्क वर्म जो है उसका साइंटिफिक नेम होता है सोम्या सिंथिया रिसिनी, है ना भाई। एंथेरी जो है एंथेरिया असमेंसिस, ये तो मूंगा है, कौन सा है? मूंगा। इसका बोम्बैक्स मोराई क्या है? मलबेरी है, क्या है भाई? मलबेरी सिल्क वर्म, ठीक है। ये कौन सा है हमारा? टसर, ठीक है, टसर सिल्क वर्म है जो है। चलिए एंथेरिया माइलेटा। नेक्स्ट है question number 38, grasserie disease of silk worm is caused by due to the NPV, याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है ना, न्यूक्लियर पॉलीहाइड्रोसिस वायरस के द्वारा होती है। Question number 39, foraging insect leg present in, तो आंसर वर्कर हनीबी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। किसके अंदर? वर्कर हनीबी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। Question number isolation distance of certified seed production of wheat, तो आंसर है 3 मीटर, है ना। गेहूं के लिए कितनी होती है सर्टिफाइड डिस्टेंस है और फाउंडेशन दोनों कितनी होती है? 3 मीटर होती है गेहूं के लिए। Question number 41, ideal time of planting unrooted grape, ठीक है, अनरूटेड ग्रेप वाइन जो होता है उसको कटिंग का टाइम क्या होता है? अक्टूबर, ठीक है। अगर रूटेड लिखा है, रूटेड, ठीक है, रूटेड कटिंग जो है तो जनवरी फरवरी, है ना, रूटेड कटिंग जनवरी फरवरी, अनरूटेड होता है अक्टूबर। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आईबीपीएस एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। Dilkhush variety of which crop, है ना, दिलकुश किसकी वैरायटी है? तो आंसर है ग्रेप की, ये भी इंपोर्टेंट क्रॉप है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारा lines connecting the equal amount of rainfall it is known, है ना, ये अलग-अलग फिनोमेना होते हैं इक्वल कनेक्शन वाले। जैसे आपसे पूछेंगे line connecting the equal rainfall तो उसको कहते हैं आइसोहाइट्स। फिर आपसे पूछेंगे lines connecting the equal temperature तो isotherm. Line connecting the equal, equal जो है वाटर टेबल, ठीक है, वाटर टेबल जो है आपसे पूछेंगे भाई line connecting the equal water table elevation, तो आंसर आइसोबाथ। आइसोटेक मतलब line connecting the equal wind velocity, ठीक है, इक्वल विंड वेलोसिटी, ठीक है, इक्वल विंड वेलोसिटी जो होती है उसको कनेक्ट करने वाली आइसोटेक। आइसोक्लाइन क्या होती है, ठीक है, line connecting the least cost point of least cost, याद रखना, ठीक है, least cost point, least cost point of input, है ना, फॉर ऑल आउटपुट, ठीक है, सभी आउटपुट के लिए, ठीक है। तो लीस्ट कॉस्ट पॉइंट को कनेक्ट करने वाली लाइन कौन सी, आइसोक्लाइन होती है। ये इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है। क्वेश्चन नंबर अगला है 44, rate of transpiration is measured by, तो पोटोमीटर, पीजोमीटर से, तो वाटर टेबल, भाई पीजोमीटर से क्या मेजर करते हैं, वाटर टेबल। पिक्नोमीटर, तो आंसर है स्पेसिफिक ग्रेविटी या bulk density, specific gravity of soil, ठीक है, pycnometer, specific gravity, specific gravity या फिर आप कह सकते हो बल्क डेंसिटी या पार्टिकल डेंसिटी, कहने का मतलब डेंसिटी मेजर करते हैं सोइल की, ठीक है। प्लानीमीटर मतलब irregular area of any irregular figure, area of any irregular, irregular figure, clear है भाई इसको हम। इसके बाद पायरोनोमीटर, तो है ना, जो टोटल इनकमिंग सोलर रेडिएशन होती है, total incoming solar radiation, total incoming solar radiation को हम मेजर करते हैं। Question number 45, nitrogen indicator crop कौन सी है, कैबेज, ठीक है भाई ये कैबेज है। पोटास जो अपना आलू जो होता है पोटेशियम का इंडिकेटर होता है, किसका, पोटेशियम का। मस्टर्ड फास्फोरस का होता है, याद रखना फास्फोरस का। शुगर बीट तो आंसर है सोडियम का, एन ए प्लस का। सनफ्लावर बोरोन का। तो या ये एग्जाम में पूछते हैं, आईबीएस में बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिकेटर क्रॉप। देखो हमने वो क्वेश्चन लिए, आप देख रहे हो यहाँ पर हर सब्जेक्ट के क्वेश्चन लिया गया है, तो यहाँ पर टोटल नंबर क्वेश्चन है हमारे 60। थोड़ा हम स्पीड इसलिए रख रहे हैं ताकि हमारे 60 क्वेश्चन कवर हो जाए। टिपिंग ए प्रोसेस is done in, भाई टिपिंग किसमें करते हैं, तो टिपिंग करते हैं हम टी के अंदर। टिपिंग जो प्रोसेस होती है किसमें करते हैं, टी के अंदर। नॉर्मली सिंपल जो है ना प्लिकिंग ऑफ लीव्स, एक प्रकार से हार्वेस्टिंग जो प्रोसेस होती है टी के अंदर, सिंपल हार्वेस्टिंग प्रोसेस को टिपिंग कहते हैं ना, ठीक है। हार्वेस्टिंग जो प्रोसेस है, प्लेकिंग ऑफ लीव्स जो होता है उसी को हम टिपिंग कहते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रीकर्सर ऑफ इथाइलिन हार्मोन, है ना, इथाइलिन जो हार्मोन होता है उसका प्रीकर्सर कौन होता है, मिथियोनाइन अमीनो एसिड। और ऑक्सीजन अमीनो एसिड का भाई प्रीकर्सर कौन होता है, ठीक है, इंडोल एसिटिक एसिड, ठीक है, इसका तो ट्रिप्टोफैन, इंडोल एसिटिक एसिड जो है उसका प्रीकर्सर ट्रिप्टोफैन होता है। मिथियोनाइन किसका होता है, इथाइलिन हार्मोन का, किसका, इथाइलिन हार्मोन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, isabgol seed is used which purpose, है ना, इसबगोल सीड का यूज ये IBPS-AFO दो टू ट्वेंटी के अंदर पूछा हुआ है, है ना। तो जो पेट संबंधी डिसऑर्डर्स होते हैं, कब्ज जिसको हम कहते हैं ना, क्यूरेटिव लैक्सेटिव है ना, क्यूरिंग लैक्सेटिव, इसका मतलब होता है कि जो पेट संबंधी है ना, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल जो होते हैं, कहने का मतलब शुद्ध हिंदी में अगर कहें तो हम तो कब-, कब्ज जो, जो होती है पेट से संबंधित चीजें, उनको ठीक करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। ये एग्जाम के अंदर पूछा IBPS है ना, AFO 2020 के। Indian pulses research institute is located, भाई कहां पर है, तो आंसर है कानपुर के अंदर। कहां पर है, कानपुर के अंदर। चलिए क्वेश्चन नंबर 50 है, moisture percentage rice at harvesting stage. Harvesting stage पर भाई कितना परसेंट होता है, 23%, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि कितना होता है, 23% होता है। क्लियर। तो आई होप आपके 50 क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ आए होंगे, है ना। 50 क्वेश्चन जो है टोटल 50 क्वेश्चन थे, मेरे को क्या आता है शायद 60 नहीं 50 क्वेश्चन ही है ना। तो आपको 50 क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे, आप इनको प्रॉपर नोट डाउन करना दोस्तों, है ना, और आप इनको रिवीजन करना, इससे बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आपसे रिलेटेड आपको नजर आएंगे। आई होप आपको सारी चीज़ समझ आई होंगी दोस्तों। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, है ना। सभी स्टूडेंटों को यहाँ पर कंटेंट अच्छे से अच्छा कंटेंट मिले जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप जो स्टूडेंट आपके दोस्त हैं जिनका एग्जाम अभी प्री क्लियर होने वाला है, तो आप इनको लिंक शेयर कर देने के बाद यहाँ से पढ़ लो, आपको कंटेंट है ना। तो मैं आपको जो नए नए वीडियो हैं, जो आने वाली वीडियो हैं, उसके अंदर आपको करंट अफेयर्स के MCQ लेकर आऊँगा, स्कीम से रिलेटेड MCQ हैं, ठीक है, डिजीज इंपॉर्टेंट, तो उनको मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।